आए अब उन फिगर्स को ज़रा देखें जो हमने डिराइव की हैं। पर्टिकुलरली मेरा my emphasis will be on profit and loss account. देखें ये profit and loss account, opening balance दिया हुआ है पिछले साल की बैलेंस शीट में और क्लोजिंग बैलेंस भी दिया हुआ है इस साल की बैलेंस शीट में, थर्टी सिक्स और अलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब वो जो एडजस्टमेंट मैंने आपको समझाई वो सारी की सारी यहाँ नज़र आएंगी आप। देखिए अगर डेबिट साइड से शुरू करें तो जो डिफर्ड टैक्स आपने इस पीरियड में निकाला और जो कॉरपोरेशन टैक्स आपने निकाला और जो प्रीमियम आपने पे किया डेट रिटायरमेंट पे, डिविडेंड जो आपने पे किया, इंटरेस्ट जो आपने पे किया, लॉस ऑन फिक्चर्स जो आपने लिया, ये सारे आपको डेबिट करना। क्यों? ये वो आइटम्स हैं जो आपने प्रॉफिट को डेबिट करना होती हैं। और क्रेडिट साइड पर आएँ तो इंटरेस्ट रिसीव्ड आपको मिला है, ऑब्वियसली इनकम में ऐड होगा, और इसी तरह gain on sale of machinery income में ऐड होगी, और excess provision for corporation tax वो भी रिवर्स होगी। जैसे मैंने कहा ना कि अगर एक्सेस प्रोविजन कर ली है तो वो प्रॉफिट ही में वापस आएगी। अच्छा, अब बैलेंस करें ना एटी एट फोर और इस साइड की टोटल को, तो जो बैलेंस बचता है सेवेंटी टू नाइन फिफ्टी, ये वो फिगर है जहाँ से हमने स्टार्ट किया है कैश इनफ्लो ऑपरेटिंग एक्टिविटी का, ये earning before interest and tax. Dividend तो क्लियर है कि आपने पिछले साल का पे कर दिया, इस साल की प्रोविज़न प्रॉफिट में चार्ज किया आपने। क्रेडिटर्स में से देखिए हमने फोर्टी सिक्स में से वो फोर फोर्टी निकाल लिया क्योंकि वो इंटरेस्ट में शामिल होना है जाके, क्योंकि वहाँ पर उसको नहीं आना है। तो बैलेंस जो है इसमें ओपनिंग है और फिर क्लोजिंग है, और जो चार्ज हुआ है, जो इंक्रीज़ हुआ है इसमें वो थर्टीन फिफ्टी फाइव सिक्सटी का वो इनफ्लो में आपने दिखाया। Depreciation of plant and machinery, इसमें भी देखें कि जो आपका ओपनिंग प्रोविज़न होती है उसको रखें, क्लोजिंग प्रोविज़न को रखें। अगर कोई इसमें सेल हुई है तो उसकी प्रोविज़न उसमें से निकाल दें, और उसके लिए बेहतर तरीका ये होता है कि आप डिस्पोजल का अकाउंट खोलें, एसेट्स को क्रेडिट करें, डिस्पोजल को डेबिट करें, डेप्रिसिएशन प्रोविज़न में से डेप्रिसिएशन प्रोविज़न को डेबिट करें और डिस्पोजल को क्रेडिट करें, और जितने में बेचा है कैश को डेबिट करें और डिस्पोजल को क्रेडिट करें, उसको बैलेंस कर लें। डेबिट में होगा, डेबिट बैलेंस होगा तो लॉस है, क्रेडिट बैलेंस होगा तो गेन है। तो इस तरह से आप इन फिगरों को ड्राइव कर सकते हैं। अब देखिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो आपने प्रोविज़न क्रिएट की है वो पंद्रह मिलियन की है, जो आपने एडजस्ट किया है कैश फ्लो स्टेटमेंट में। फिर फिक्चर्स के लिए बारे भी सेम सेम सिचुएशन है, और डिस्पोजल के अकाउंट भी बना के दिखाया हुआ है। देखें कि किस तरह से आपने डिस्पोजल अकाउंट में कॉस्ट ऑफ द एसेट्स है, इस तरफ डेप्रिसिएशन है, और इसमें जो पैसे आए और डिफरेंस जो है वो लॉस है। टैक्स का देखें, अच्छा टैक्स के बारे में एक पॉइंट नोट कर लें कि आप डिफर्ड और कॉरपोरेशन टैक्स को अलग अलग नहीं करेंगे। रीज़न मैंने आपको बता दी कि डिफर्ड टैक्स में से पेमेंट नहीं होती है सच, बल्कि वो थ्रू टैक्स ही के थ्रू जाती है, इसलिए हम दोनों अकाउंट्स को क्लब कर देते हैं, दोनों का ओपनिंग बैलेंस, दोनों का क्लोजिंग बैलेंस। और उसके बाद जो आपने प्रोवाइड किया है, जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से निकाला है, वो आप इसमें डाल दें, जो डिफरेंस आएगा वो पेड है।
समझ आई? डेबिट और क्रेडिट का जो डिफरेंस है वो पेड है and which is eight hundred thousand. उसके बाद इंटरेस्ट की फिगर देखें, छः हज़ार चार सौ आपने प्रॉफिट से निकाली है, तो दूसरी तरफ इंटरेस्ट पेड आपने किया है फाइव नाइन सिक्सटी और फोर फोर्टी की क्रेडिटर्स में आपने वहाँ से लेकर आए हैं। प्लांट एंड मशीनरी का भी देखें कि आपने इसकी डिस्पोज़ल के लिए ओरिजिनल कॉस्ट इतनी थी और डिस्पोज़ल में और फिर इसी तरह परचेज इसमें कितना किया, तो बैलेंसिंग फिगर करके निकाल लें तो आपका वो प्रॉफिट की फिगर आ जाएगी। Disposal of plant and machinery को फिर से देखें कि आपने कॉस्ट प्लांट एंड मशीनरी को क्रेडिट की, डिस्पोजल को डेबिट किया, उसके अगेंस्ट जो डेप्रिसिएशन इस पर्टिकुलर वन के साथ जो बेच रहे हैं आप उसके अगेंस्ट डेप्रिसिएशन को आपने डेबिट किया और डिस्पोजल को क्रेडिट कर दिया, और जितने में बेचा है उसको आपने कैश डेबिट और डिस्पोजल क्रेडिट, तो डिफरेंस जो है वो आपका गेन है जो आपने प्रॉफिट में शो किया हुआ है। इसी तरह डेप्रिसिएशन फिक्चर्स की बात है, उसमें भी आप देख लें कि आप बिल्कुल ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस और उसमें देखें कि कितना आपने प्रॉफिट से चार्ज किया है, और फिर डिस्पोजल का अकाउंट भी इसका देख लें तो वो भी ठीक हो जाएगा।